पुराने समय से लेकर आज तक अचार कई जगह में हाथों से ही बना रहे हैं, लेकिन यदि अधिक प्रोडक्शन करना है, बड़े लेवल में मार्केट को लेकर जाना है तो मशीन यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। पिकल्स बनाने के लिए कई मशीन यूज़ में आती हैं, लेकिन हम आपको वो मशीन दिखाएंगे जिसका यूज़ करके कई लोग अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा रहे हैं। सबसे पहले यूज़ में आती है ये Vegetable Washer. ये मशीन सिर्फ एक दो तरह के फ्रूट्स या फिर वेजिटेबल नहीं, बल्कि कई तरह के फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की वॉशिंग और साथ ही में पीलिंग भी कर देती है। इसको हमने अपनी पिछली वीडियो ऑनियन पीलिंग मशीन में भी दिखाया था, शायद आपने देखा होगा। ये टू इन वन मशीन है जो वॉशिंग तो करती है और साथ ही में पीलिंग भी कर देती है। अभी इसमें गाजर डाल रहे हैं। इसमें सॉफ्ट और हार्ड रोटेटिंग ब्रश लगे हुए हैं जो फ्रूट और वेजिटेबल्स प्रॉपरली क्लीन करते हैं। गाजर में जितने भी हेयर्स हैं, यदि थोड़ा सा भी धूल या फिर मिट्टी वगैरह जमा हुआ है तो ब्रश लगे होने से फ़ायदा यही है कि अंदर तक अच्छे से क्लीन हो जाएगा। जो भी ब्रश लगे हुए हैं इसे आप अपने हिसाब से भी सेट करवा सकते हैं। यदि आप सिर्फ वॉशिंग करना चाहते हैं तो सॉफ्ट ब्रश लगवा लीजिए, और यदि आप वॉशिंग और पीलिंग दोनों करना चाहते हैं तो सॉफ्ट और हार्ड ब्रश दोनों लगवाइए। और यहाँ पर आप देखिए गाजर एकदम से क्लीन हो चुके हैं। अभी डिस्चार्ज करना है तो हैंडल घुमा दीजिए और यहाँ साइड से गाजर डायरेक्टली बाहर निकल आएंगे। जितना भी गाजर निकला है आप इसकी क्वालिटी देखिए, इसमें हेयर बिल्कुल नहीं है, एकदम अच्छे से क्लीन हो गए हैं। इसी तरह यदि आप मैंगो पिकल्स बनाना चाहते हैं तो मैंगो की भी वॉशिंग कर लीजिए। अभी वॉशिंग तो हो ही गई है, बात आती है कटिंग करने की। तो कटिंग करने के लिए पेश है आपके सामने ये पिकल्स cutting machine. बस यहाँ साइड से गाजर डालते जाइए और यहाँ पर आप देखिए बिल्कुल फटाफट कटिंग हो रही है। एक्चुअली यहाँ पर एक सार्पी प्लेट लगी हुई है जो लगातार गाजर की कटिंग कर रही है। ये मशीन दो मॉडल में आती है, एक V S C twenty one और दूसरा V S C thirty one. दोनों की प्रोडक्शन कैपेसिटी अलग अलग है। फर्स्ट मशीन के यूज़ करके आप सिर्फ एक घंटे में सौ से दो सौ किलोग्राम तक कटिंग कर पाएंगे। वहीं पर दूसरे मशीन के यूज़ करके तीन सौ से पाँच सौ किलोग्राम तक। अब यदि आम का अचार बनाना चाहते हैं तो आम की गुठली निकालने के बाद उसे यहाँ साइड से डालते जाइए और वर्किंग तो आप देख ही रहे हैं किस तरीके से बिल्कुल छोटे छोटे पीस में कटिंग हो रही है। यदि आप चाहें तो इसका साइज़ भी अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पावर रिक्वायरमेंट की बात करें तो छोटी मशीन में ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव किलोवाट की रिक्वायरमेंट होगी और बड़े मशीन में वन पॉइंट फाइव किलोवाट की। अभी देखिए इसमें मिर्च डाल रहे हैं। इस मशीन को स्पेशली पिकल्स के लिए ही डिजाइन किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिर्च बिल्कुल बीचों बीच कट हो रही है और यहाँ पर जो प्लेट लगी हुई है ये बिल्कुल छोटे छोटे पीस में कट कर रही है। बस आपको हरे हरे मिर्च डालना पड़ेगा और उसके बाद कटिंग कितने स्पीड में होगी यहाँ पर आप सामने देख सकते हैं। सिर्फ एक घंटे में दो सौ किलोग्राम तक कटिंग करना बहुत बड़ी बात होती है। वहीं पर यह मशीन बस चुटकियों में कर देगी। बिल्कुल मल्टीपर्पज़ मशीन है। इसमें सिर्फ कटिंग ही नहीं, यदि आप चाहें तो स्लाइसिंग, डाइसिंग, थ्रेसिंग या फिर चॉपिंग भी कर सकते हैं।
यदि साइज की बात करें तो इसमें आप पाँच एम एम, दस एम एम, बीस एम एम की साइज में कटिंग कर पाएंगे। तो यदि आप छोटे पीस का अचार बनाना चाहें तो छोटे पीस में बना लीजिए, और यदि आप बड़े पीस में बनाना चाहें तो बड़े पीस में भी इसी एक मशीन में कटिंग हो जाएगी। कटिंग करने के बाद अचार बनाने के लिए इसमें हल्दी नमक मिलाकर रखते हैं और उसके बाद बाकी मसाले जैसे कि राई, मिर्च पाउडर, जीरा, सौंफ, मेथी, अजवाइन, हींग और सरसों का तेल वगैरह डालकर अच्छे से मिक्स करते हैं। और मिक्सिंग करने के लिए आप Sampack machinery की ये पिकल्स फिलिंग मशीन यूज़ कर सकते हैं। इसकी एक सबसे बड़ी खासियत यही है, ये मशीन सिर्फ मिक्सिंग ही नहीं बल्कि फिलिंग भी करती है। जी हाँ बिल्कुल, जितना भी अचार तैयार किया गया है उसे बस यहाँ हॉपर में डाल दीजिए। अब जैसे ही मशीन स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए मिक्सिंग स्टार्ट हो गई है। एक्चुअली इसमें पचास वाट का मोटर लगा हुआ है जिससे कि यह प्लेट सर्कुलेट कर रही है। अभी ये अचार नोजल से निकलकर डायरेक्टली ग्लास में आ रहा है। ये देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से फिलिंग हो रही है। इसमें क्वांटिटी सेट करने का भी ऑप्शन दिया जाता है। यदि आप चाहें तो पाँच एम एल से लेकर सौ एम एल तक, तीस एम एल से लेकर तीन सौ एम एल तक, पचास एम एल से लेकर पाँच सौ एम एल तक या फिर सौ एम एल से लेकर एक हज़ार एम एल तक फिलिंग करने की मशीन ले सकते हैं। जितनी क्वांटिटी में आपको पैक करना हो अपने अकॉर्डिंग मशीन ले लीजिएगा। ऊपर जो हॉपर लगा हुआ है इसकी कैपेसिटी तीस लीटर की है, तो इसमें आप एक बार में ही तीस लीटर तक अचार मिक्स कर पाएंगे। पावर कंजप्शन की बात करें तो लगभग पचास वाट का मोटर लगा हुआ है, तो बहुत कम बिजली का बिल आने वाली है। एक्यूरेसी देखी जाए तो लगभग पाँच परसेंट प्लस या फिर पाँच परसेंट माइनस हो सकता है। बाकी फिलिंग आपको एकदम ज़बरदस्त मिलेगी। अभी यहाँ पर ग्लास में पैकिंग हो रही है। यदि आप बड़े पाउच में पैक करना चाहते हैं तो वो भी इसी एक मशीन में फिलिंग हो जाएगी, लेकिन सील करने के लिए आपको एक Band Sealer लेना पड़ेगा। नोज़ल के नीचे पाउच लगाकर फिल कर लीजिए। अब जैसे ही फिलिंग हो जाए तो यहाँ बगल में ये जो Band Sealer रखा हुआ है इसमें लगा दीजिए और यहाँ पर आप देखिए पाउच पैक होकर एकदम से तैयार हो चुका है। पैकिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त हुई है, ये बिल्कुल भी खुलने वाला नहीं है। इन दोनों मशीन को Sampack machinery के द्वारा बनाया गया है। ये छह सौ वाट की मशीन है। इसमें आप सिर्फ एक मिनट में ही सोलह पाउच बना सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, सिर्फ एक मिनट में मशीन सोलह पाउच बनाकर रेडी कर देगी। इसकी पूरी बॉडी स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, तो क्वालिटी आपको ज़बरदस्त मिलने वाली है। क्वालिटी में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है। वोल्टेज की बात की जाए तो लगभग दो सौ तीस वोल्टेज में ही मशीन चल जाएगी। ये मल्टीपर्पज़ मशीन है। इसका यूज़ करके सिर्फ अचार ही नहीं, जितने भी पेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जैसे कि क्रीम, सॉस, इडली डोसा का बैटर, केचप या फिर कॉस्मेटिक्स, हर तरह की फिलिंग कर पाएंगे। इसका डायमेंशन देखा जाए तो मशीन बहुत बड़े साइज की नहीं है। लेंथ एक सौ पाँच सेंटीमीटर, विड्थ बयालीस सेंटीमीटर और हाइट ज़्यादा नहीं, सिर्फ अस्सी सेंटीमीटर है, तो आपके एक छोटे से रूम में भी आसानी से आ जाएगी। वजन देखा जाए तो मशीन सिर्फ पचासी किलोग्राम की है, तो लगभग दो से तीन लोग मिलकर आसानी से उठाकर कहीं भी रख सकते हैं। इन दोनों मशीन का यूज़ करके आप बड़े साइज़ के ग्लास या फिर पाउच में पैक कर सकते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि मार्केट में छोटे पाउच बहुत चल रहे हैं, जैसे कि एक रुपये का या फिर दो रुपये का। तो इन पाउच को पैक करने के लिए आप Sampack machinery की ही या ऑटोमेटिक पाउच पैकिंग मशीन का यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर एक हॉपर लगा हुआ है। सबसे पहले इसमें अचार डाल दीजिए और पैक करने के लिए इसमें रोल का यूज़ करना होता है। अब जैसे ही मशीन स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से पैकिंग हो रही है। सबसे पहले सील करती है, उसके बाद अचार डालकर फिर से सील कर देती है। ये प्रोसेस कंटिन्यू चलती रहती है और इस तरीके से पाउच बनकर एक लाइन से तैयार होते जाते हैं। इसमें आप क्वांटिटी भी सेट कर पाएंगे कि आप कितने एम एल के पाउच बनाना चाहते हैं। पैक करने के बाद इसको मार्केट में बेचने के लिए आपको बारकोड लेना पड़ेगा, जिससे प्रोडक्ट की बिलिंग हो पाए। बारकोड लेने के लिए आप W W W dot quick barcode dot com पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि ये इंडिया का number one private barcode provider है। लगभग पाँच हज़ार से अधिक स्टार्टअप यहाँ से बारकोड लेकर अपने प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च कर चुके हैं और यहाँ से आप बहुत ही कम प्राइस में अपने प्रोडक्ट के लिए बारकोड ले सकते हैं। लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। प्रोडक्ट में बारकोड लगा होता है तो रखने वाले रिटेलर या फिर दुकानदार की संख्या कई गुना बढ़ जाती है और यहाँ से आप सिर्फ आठ घंटे के अंदर ही बारकोड ले सकते हैं। आप भी जानते हैं कि अचार नाम की जो चीज़ है ना, हमारे परदादा भी खाते थे, दादा भी खाते थे, हम भी खाते हैं और हमारा नाती भी खाता रहेगा। इसलिए अचार का बिजनेस सदियों से चलता आ रहा है और सदियों तक चलता रहेगा। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि सिर्फ भारत में ही नहीं, हमारे भारत से बाहर लगभग चौवन कंट्रीज़ में ये अचार एक्सपोर्ट किए जा रहे हैं। तब तो आप समझ ही सकते हैं कि लोगों को अचार कितना पसंद है। ये सभी छोटी मशीन है और इनका यूज़ करके आप भी अपना एक अचार का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। यदि आप मशीन का प्राइस वगैरह जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, आप कॉल करके डायरेक्ट इन मशीन्स का प्राइस वगैरह पूछ सकते हैं। और आप तो अच्छे तरीके से जानते होंगे कि New Tech INDIA सिर्फ एक ऐसा चैनल है, यहाँ पर आपको हर तरह की मशीन्स मिल जाएंगी जो आपके मेहनत भरे काम को बिल्कुल आसान बनाए, क्योंकि हम ऐसी मशीन्स लेकर ही आते हैं जिससे कि आपको, जी हाँ बिल्कुल, आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। स्क्रीन में दिख रहे लोगों पे क्लिक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में नहीं तुरंत करिए, क्योंकि बहुत सारी छोटी बड़ी मशीन आपका वेट कर रही हैं। तो जाइए एक बार वीडियोस को देखिए, हो सकता है कोई एक मशीन आपका काम आसान बना दे, आपका बिजनेस खड़ा कर दे। स्क्रीन में आपको पोहा बनाने की मशीन दिख रही है, इसे आप ज़रूर देखिए, बहुत ही गजब की मशीन है।